ये HINGLISH भाषा जो आपने कहा, इसका एक नुकसान ये है कि बात करते-करते कई सारे शब्द ऐसे होते हैं कि आपका भाषा पे पकड़ नहीं है, तो दूसरी भाषा का आपने प्रयोग कर लिया। तो फ़्लुएंट हमारी जो भाषा है, प्रवाह जो है, वो टूटे ना, तो इसके लिए अच्छा है कि हम दूसरे भाषा का चयन कर लें, दूसरे भाषा के शब्दों का चयन कर लें। अ, लेकिन इससे कई बार होता है कि हमारा किसी एक भाषा पर पकड़ बन नहीं पाता है और फ़ायदा ये है कि अ, उससे प्रवाह बना रहता है। तो बेहतर यही है कि हम पहले अपनी जो मातृभाषा है, उस पर अच्छी पकड़ बनाएँ और इसका भी ख़्याल रखें कि पब्लिक प्लेस है या मॉडर्न ज़माना जैसे-जैसे हो रहा है, वैश्वीकरण के युग में, ग्लोबलाइज़ेशन के एरा में, पूरा संसार जो है अंग्रेज़ी भाषा का प्रयोग करता है, जो यूएनओ है, संयुक्त राष्ट्र अ, संगठन, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गनाइज़ेशन। तो वहाँ भी 5 भाषाओं में से 1 भाषा ह- अ, इंग्लिश है। तो ऐसे में अंतरराष्ट्रीय भाषा के तौर पर इंग्लिश को माना जाता है और जैसे-जैसे किसी देश में जैसे भारत में देख लीजिए, जो शहरीकरण है, अर्बनाइज़ेशन है, उसका विकास जैसे-जैसे ज़्यादा होता है, तो शिक्षा अ, के केंद्र में इंग्लिश भाषा का प्रयोग अनिवार्यतः किया जाता है। तो ऐसे में दोनों भाषाओं को मिला कर के अगर हम बात करते हैं, तो इससे एक फ़्लो बना रहता है, तो फ़ायदा ये है।